आप सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को नौ वर्ष की शुभकामनाएँ। आप सभी दीदियों का 2021 मंगलमय व्यतीत हो और स्वतंत्रता दिवस की भी शुभकामनाएँ। आज दीदी, इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद आपको जागरूक करने हेतु है। जी हाँ, आप लोग को जागरूक करना है। कुछ बातों का विशेष ध्यान देना है। अगर आप लोग समूह में जुड़ी हैं, उन दीदियों के लिए भी है और जो दीदी नहीं जुड़ी हैं उन दीदियों के लिए भी है, क्योंकि आज नहीं जुड़ी हैं कल समूह में जुड़ना ही जुड़ना है, क्योंकि अब सारी योजनाएँ दीदी स्वयं सहायता समूह में ही आ रही हैं। तो इसलिए सभी दीदियाँ स्वयं सहायता समूह में जुड़ना चाहती हैं और जुड़ेंगी क्यों नहीं, क्योंकि उन्हें भी तो काम चाहिए। इधर उधर ब्याजी पैसा जो दीदियाँ लेती हैं, कम से कम पाँच परसेंट दस परसेंट उनको मिलता है। अगर स्वयं सहायता समूह बनाएंगी और जुड़ जाएंगी तो उनको कम से कम दो परसेंट की ब्याज दर से पैसा मिल जाएगा। जो दीदियाँ समूह में पहले जुड़ चुकी हैं उनको कुछ चीज़ों के बारे में नहीं मालूम है। काफ़ी मुझे कॉल्स आ रहे हैं, एक दो समस्या नहीं, काफ़ी समस्याएं मुझे देखने को मिल रही हैं। तो मैंने सोचा कि आज मैं ये वीडियो आपको इसी उपलक्ष्य में बनाऊं। खासकर दीदी, आप लोग अगर समूह में जुड़ी हैं, एक पहला एक बात है जो विशेष आप लोग को ध्यान में रखना है। आप लोग अपना रजिस्टर, जी हाँ रजिस्टर जिसमें इसको बोलते हैं कार्यवाही है, ऋण पुस्तिका है, बचत पुस्तिका है, रोकड़ बही है, सामान बही खाता है, ये पांच रजिस्टर जो आपके दिए जाते हैं, जो आपके पास होंगे, ये किसी को ना दें। जी हाँ, आप लोग का समूह है, ये रजिस्टर आप ही लोग के पास रहना अनिवार्य है और ज़रूरी भी है। आप इस बातों को ब्लॉक पे पूछ भी सकती हैं अपने। आप अपना रजिस्टर ना तो समूह सखी को दीजिए, किसी को नहीं देना है। कुछ महिलाएं कह रही हैं कि हमारे रजिस्टर को समूह सखी ने ले रखा है, हमारे मोहर को ले रखा है, हमारे पासबुक को ले रखा है। तो आप दीदियाँ जो भी इस समय समूह में जुड़ी हैं, मेरी आवाज़ जिन दीदियों के पास पहुंच रही है, बहुत ही गंभीरता से इस बात को लीजिए। अपने रजिस्टर को किसी को नहीं देना है। अगर कोई मांगता है तो आप ब्लॉक पे कंप्लेन भी कर सकती हैं, क्योंकि ये समूह आपका है और रजिस्टर भी आपका है, तो ये रजिस्टर आपके पास ही रहना चाहिए। अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष और लेखपाल, बाकी और भी जो सदस्य हैं, सब आपस में एक दूसरे से निर्णय कर लीजिए, दीदी कौन रखेगा, अध्यक्ष रखेगी, सहमति से। आप लोग सहमत कर लीजिए कौन सी दीदी ज़्यादा जिम्मेदार है, जो समय समय पे रजिस्टर लेके आ सकती हैं और लेखा जोखा करा सकती हैं। ऐसा नहीं करना है, ऐसी दीदियों को नहीं देना है रजिस्टर कि जो पता लगा कि रजिस्टर लेके घर में रख दी है और कुछ लेखा जोखा भी नहीं हो रहा। और समय पे जब मीटिंग हम लोग करते हैं तो रजिस्टर उपलब्ध ही ना हो। तो ऐसी दीदियों को जिम्मेदार बनाना है आपको, जो दीदी साप्ताहिक बैठक में रजिस्टर लेकर उपस्थित हो और आपकी बातों को ध्यान दे और समूह को चलाने के तरीकों के बारे में बताए। जिम्मेदारी जिसे बोलते हैं, जिम्मेदारी के साथ समूह को चलाएं और रजिस्टर को रखें, नहीं तो आप लोग को कहीं ना कहीं कुछ भरपाई करनी पड़ जाएगी, क्योंकि रजिस्टर आपके समूह का है, आपके समूह का खाता नंबर रहता है, पासबुक भी रहता है, मोहर भी रहता है। तो पासबुक मोहर, ध्यान दें इस बात को, पासबुक मोहर रजिस्टर समूह के बैठक में रहना चाहिए, समूह के बीच की महिलाओं के पास ही रहना चाहिए। ना तो समूह सखी को देना है, ना तो कोई अदर अधिकारी को देना है। अधिकारी आ सकते हैं, चेक कर सकते हैं, लेकिन ले नहीं जा सकते। अगर आपका रजिस्टर कोई ले जाता है तो ये जानिए कहीं ना कहीं वो दुरुपयोग भी कर सकता है, क्योंकि कुछ जगह ऐसे हुए हैं, मैं उनका नाम नहीं बता सकती क्योंकि यूट्यूब के रिकॉर्डिंग के ख़िलाफ़ है, तो मैं इसलिए उनका नाम नहीं बताऊंगी। कुछ जगह ऐसे हुए हैं कि रजिस्टरों का दुरुपयोग भी हुआ है। खाता आपका है, नाम आपका है, समूह आप चलाती हैं, मुहर आपके समूह का है, हस्ताक्षर भी आप लोग के हैं, कहीं कहीं तो फर्जी हस्ताक्षर भी बना दिए जाते हैं और पैसा निकासी हो जाते हैं। तो पैसा जब निकासी हो जाते हैं तो जिम्मेदारी सारी महिलाओं के ऊपर थोप दी जाती है कि आपका समूह है। कई जगहों पे रजिस्टरों का दुरुपयोग किया जा चुका है और काफ़ी महिलाएं परेशान भी हो गई हैं। कुछ जगह तो ऐसे कर दिया गया है कि पंद्रह हज़ार रुपये, जी हाँ, पंद्रह हज़ार रुपया निकासी हो गए और समूह की महिलाओं को मिला ही नहीं। अध्यक्ष सचिव ही निकाली पैसा, समूह में लाए, लेकिन कोई अधिकारी ने उनसे कौन कहा इसके बारे में भी नहीं बता सकती, लेकिन वो पंद्रह हज़ार दीदियों के पास पहुंचा ही नहीं। दिखा दिया गया कि आपके समूह में पंद्रह हज़ार रिवॉल्विंग फंड दे दिया गया है, लेकिन उन गरीब महिलाओं के पास पंद्रह हज़ार रिवॉल्विंग फंड है ही नहीं। कितनी अफसोस की बात है कि जहां एक तरफ सरकार गरीबों को आगे बढ़ाने का काम कर रही है, गरीबी से निकालने का काम कर रही है, वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे गंदे लोग भी समाज के हैं जो कि वो पंद्रह हज़ार भी उन गरीब महिलाओं के पास नहीं जाने दे रहे हैं, जिसको चक्र निधि बोलते हैं, रिवॉल्विंग फंड बोलते हैं।
समूह के खाते में आ गया पैसा और निकल भी गया और फिर उनसे वापस भी ले ली गया, कैसे, किस थ्रू उसको ले, क्योंकि महिलाएं जानती हैं कि ये पैसा सरकार दे रहा है, ये हमारा पैसा नहीं है, हमको रिटर्न करना है। तो काफ़ी महिलाओं को पता नहीं है कि पंद्रह हज़ार जो आता है वो हमको करना क्या है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से दीदी मैं बता दूं कि आपके खाते में अगर पंद्रह हज़ार रुपये, जी आप पंद्रह हज़ार रुपये रिवाल्विंग फंड आ चुके हैं या आने वाले हैं, तो उस पैसे को किसी को देना ही नहीं है। इस बात को आप लोग नोट कर लीजिए। वो रिवाल्विंग फंड है, चक्रीय निधि है, जो सरकार गरीब महिलाओं को अनुदान के रूप में देती है। जी हाँ, अनुदान के रूप में देती है। उस पैसे से दीदियाँ अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा कर सकती हैं। और कैसे पूरा कर सकती हैं? लेन देन करके पूरा कर सकती हैं। कुछ जगहों पे ऐसा भी हुआ कि पंद्रह हज़ार निकासी हो गया और सारी महिलाओं ने बांट लिया, बांट के कहानी ख़त्म, समूह बंद। ऐसा नहीं करना है आपको। आपको पंद्रह हज़ार लेकर उसको घुमाना है, समूह के अंदर घुमाना है। जैसे हमारे किसी दीदी को पाँच हज़ार काम लग गया तो उनको दीजिए, किसी को चार हज़ार काम उनको दीजिए, छोटी छोटी जिसको बोलते हैं ज़रूरतों, क्योंकि पंद्रह हज़ार बहुत बड़ी रकम नहीं है कि जिससे कोई बड़ा काम किया जा सके, कोई बिजनेस स्टार्ट किया जा सके। तो रिवाल्विंग फंड जो है छोटी मोटी ज़रूरतों के लिए होती है। आप प्रस्ताव लिख कर पंद्रह हज़ार निकासी करके छोटी छोटी ज़रूरतों को अपना पूरा कर सकती हैं। जैसे कि उदाहरण के रूप में मैं आपको बता दूं, बच्चे की फ़ीस भरनी है, हमारे पास पैसा नहीं है, हम फीस कैसे भरें, हमारे पास बहुत बड़ी समस्या है। गरीबों के पास तो समस्याओं की कमी ही नहीं है। तो हम जैसे महाजन से पैसे लेते थे, महाजन से पैसा ना लेकर समूह में पैसा लेंगे, दो परसेंट के दर से एक हज़ार दो हज़ार फीस जो भी हमारी अपनी ज़रूरत है पैसा लेकर अपने काम को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद पाँचवें हफ्ते में, जी हाँ, पाँचवें हफ्ते में उसको वापसी करते हैं, दो परसेंट ब्याज दर लगाकर वापसी कर देंगे। अब दीदियाँ सोचती हैं कि दो परसेंट ब्याज लगा के देंगे, ये पैसा किसका है, ये अध्यक्ष का है या किसी अधिकारी का है। तो दीदी आज इस बात को आप इसको भी नोट कर लीजिए, ये पैसा ये पैसा आप ही लोग के पास रहेगा। जी हाँ, जैसे कि आपको मैं उदाहरण बता दूं कि पंद्रह हज़ार रुपये हैं आपके पास। जब किसी दीदी ने, जैसे तीन दीदियों को आपने पाँच पाँच हज़ार रुपये दे दिए, तो अगले पाँचवें हफ्ते में वो तीन सौ रुपये ब्याज से वापस हो जाएंगे पंद्रह हज़ार। तीनों दीदियों ने दो दो परसेंट लगा के पैसा दिया, तो आपके पास तीन सौ रुपये आ गए। तो ये तीन सौ रुपये जो ब्याज है, ये सभी दीदियों का रहता है। इस बात को आप लोग थोड़ा ध्यान से सुनिए। ये जो तीन सौ रुपया है, ये आपके समूह के अंदर जो बारह महिलाएँ हैं या तेरह महिलाएँ हैं, दस महिलाएँ, जो भी महिलाएँ, ये सब में डिवाइड होगा आगे चलकर। जी हाँ, आगे चलकर। ये पैसा न तो अधिकारी लेते हैं, न तो समूह सखी लेती है, न अध्यक्ष लेती है, न कोषाध्यक्ष, ये कोई नहीं लेता है। इस पैसे को आगे चलकर सारी दीदियों में डिवाइड कर दिया जाता है। और जैसा कि आप जानती हैं कि हम लोग स्वयं सहायता समूह जोड़ते हैं तो पहले अपना खुद का बचत करते हैं। दस का बचत, बीस का बचत, पच्चीस का बचत, जो भी बचत हम लोग करते हैं, वो पैसा भी हम लोग एक दूसरे में ऋण लेन देन करते हैं तो उसका भी ब्याज आता है। तो पंद्रह हज़ार का ब्याज तो आता ही है, हमारे बचत का भी ब्याज आता है। तो सारी महिलाएँ कहें कहेंगी ये पैसा क्या होगा, तो जानिए ये पैसा भी आपको ब्याज के थ्रू मिलेगा। घबराने की ज़रूरत नहीं है, स्वयं सहायता में जुड़ जाइए आप लोग। आपका पैसा ना तो कोई अधिकारी खाएगा, ना समूह सखी खाएगी, कोई नहीं है, लेकिन खा सकती हैं अगर आप जागरूक नहीं रहेंगी। तो आप लोगों को जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। जिस प्रकार योगी आदित्यनाथ सरकार, मुख्यमंत्री जी हमारी काफ़ी सहायता कर रहे हैं समूह चलाने से, काफ़ी पैसे आवंटित कर रहे हैं, तो इस पैसों को दुरुपयोग न होने पाए, उपयोग ही हुए और समूह अच्छे से आप लोग चलाएं। क्योंकि अभी तक कोई सरकार ऐसी नहीं आई जो कि स्वयं सहायता बनाए और अच्छे से चलवाए, लेकिन इस सरकार के द्वारा ये समूह बनवाए भी और चलवाए भी। लेकिन एक आदमी सारा काम नहीं कर सकता है, तो कुछ सहयोग हमें भी करनी है। जी हाँ, उनका काम है आपके खाते में पैसा भेजना। जैसे पंद्रह हज़ार रिवॉल्विंग फंड भर दी और पच्चीस सौ स्टार्टअप आपको दे दिया गया। अगर आपको रजिस्टर ब्लॉक द्वारा दिया जा रहा है तो आपके खाते में पंद्रह सौ स्टार्टअप आएंगे, अगर रजिस्टर नहीं दिया जा रहा है तो पच्चीस सौ स्टार्टअप आएंगे, पंद्रह सौ सॉरी पंद्रह हज़ार रिवॉल्विंग फंड आएंगे, फिर एक लाख दस हज़ार सी I F धनराशि आएगी, एम सी पी का फॉर्म भर के जाएगा तब। इस पैसों को भी आपको, जी हाँ, इस पैसों को आपको जो है ग्राम संगठन में जमा करना होगा। लेकिन कब? जब आपके गांव में ग्राम संगठन बने होंगे। अगर ग्राम संगठन नहीं बने हैं तब तक उस पैसे को आप लेन देन करती रहिए जब तक आपके गांव में कोई ग्राम संगठन न बन जाए। जब ग्राम संगठन बन जाएगी तो उसे किस्त बाई किस्त आपको जमा करनी होगी। ऐसा ना सोचिए कि आप अगर किस्त बाई किस्त जमा कर देंगी आपके पैसे ख़त्म हो जाएंगे तो हम फिर क्या करेंगे। आप किस्त बाई किस्त जब समय समय से जब हम पैसा जमा करते रहेंगे तो हम सामान्य ऋण ले सकते हैं। सामान्य ऋण लेकर भी वो टाइम टू टाइम अपना जमा करेंगी। तो ऐसा नहीं कि एक बार आपको ऋण मिले, इसमें कई बार ऋण मिलता है। हर बहनों को पचास हज़ार, एक एक लाख रुपया एक एक महिला ऋण ले सकती है। लेकिन कैसे ले सकती है? जब तक आप लोग अपने रजिस्टर को अच्छे से लिखेंगी नहीं और लेन देन अच्छे से करेंगी नहीं तो कैसे आपको पैसा मिलेगा। तो इस बात का विशेष ध्यान दे दीदी कि आप लोग अपने स्वयं सहायता समूह को अच्छे से चलाना है, रजिस्टर को अच्छे से लिखते रहना है। अगर आपको रजिस्टर लिखने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो मेरे Prerana tv Channel पे आप लोग ज़रूर आइए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को देखती रहिए। सारे रजिस्टरों के बारे में मैंने विस्तार से वीडियो डाल रखे हैं, आप उसे देखकर अपने रजिस्टर को ठीक कर सकती हैं, जैसे मेरी और पहली बहनों ने किया। जी हाँ, काफ़ी बहनें मुझे कमेंट भी कर रही हैं, कॉल भी कर रही हैं, मेरी शुक्रिया अदा भी करी। मैं भी बहुत खुश हूँ कि मेरे वीडियो डालने से मैं काफ़ी खुश हूँ। इसलिए खुश हूँ कि मेरे वीडियो डालने से कितने समूह के रजिस्टर बन गए हैं और कितना सुधार हुआ है। क्योंकि मेरा उद्देश्य तो यही है कि हर गांव, शहर शहर, गांव गांव रजिस्टर सही होना चाहिए, मेंटेनेंस अच्छा होना चाहिए। जब सरकार हमारे लिए इतना सब कुछ कर रही है तो हमारी बहनों को भी कुछ करना होगा, रजिस्टर को सही रखना होगा, समूह को सही चलाना होगा। तो मुझसे जितना पड़ बन पड़ रहा है मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ। आपके घर तो आके मैं दीदी सिखा नहीं पाऊँगी, कितना कितनी दीदियाँ कहती हैं दीदी आप मेरे घर पे आ जाइए, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, जैसे कि आपको मैं बता दूँ। तो मैं वीडियो को ही थ्रू आपको बता सकती हूँ। तो आप लोग मेरे वीडियो को देखती रहिए और जानकारियाँ अच्छे से अच्छे पाती रहिए। और आपको कोई दिक्कत हो रहा है तो मुझे कॉल कर सकती है, मैंने अपना मोबाइल नंबर दे रखा है, आप लोग समूह को चलाइए। मेन बात ये ध्यान में रखें, रजिस्टर किसी को नहीं देना है, ना तो अपने समूह का पासबुक देना है, ना तो मोहर देना है। नहीं तो आपके पासबुक से, आपके मोहर से, आपके कार्रवाई पुस्तक से, आपके रजिस्टर से कहीं दुरुपयोग भी किया जा सकता है और आप फंस भी सकती हैं। तो आप फंसना न फंसें। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दीदी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि आप लोग ने अच्छे से मेरे दिया इस समय सब्सक्राइबर हुई हैं, मुझे बहुत खुशी है। आप भी सब्सक्राइब कीजिए और Prerana tv Channel के साथ जुड़ जाइए। नई नई जानकारी आप स्वयं सहायता समूह के द्वारा मिलती रहेगी। धन्यवाद।